फैक्टर इंटेंसिटी के अंदर एक सब पार्ट आया था फैक्टर अबंडेंस का। हम लोग जब फैक्टर इंटेंसिटी को पढ़ रहे थे तो वहाँ पे हमने ये देखा था कि कोई एक कंट्री, उस एग्जांपल की अगर बात करें तो नेशन टू जो है वो दोनों गुड्स की प्रोडक्शन में, एक्स गुड और वाई गुड की प्रोडक्शन में वो कैपिटल को ज़्यादा यूज़ कर रहा था, और उसको हमने ये कहा था कि नेशन टू अबंडेंट है इन कैपिटल। तो it mean factor abundance in form of capital is existed in nation two. अब फैक्टर अबंडेंस को आ, हम लोग मेजर कैसे कर सकते हैं? There are two ways. One is in terms of physical units, other one is relative factor prices. तो हम पहले बात करते हैं फिजिकल यूनिट्स की। फिजिकल यूनिट्स से मुराद यहाँ पे टोटल लेबर अवेलेबिलिटी और टोटल कैपिटल अवेलेबिलिटी की बात करेंगे हम कि एक नेशन के अंदर कितना कैपिटल अवेलेबल है और कितनी लेबर अवेलेबल है। वंस अगेन हम यहाँ पे रिलेटिव बात करेंगे, not absolute. हम ये नहीं कहेंगे सपोज कि आपके पास नेशन वन के अंदर टोटल लेबर अवेलेबल जो है, फ़र्ज़ किया नेशन वन के अंदर टेन है और नेशन टू के अंदर सपोज लेबर अवेलेबल ट्वेंटी है, तो हम ये हरगिज़ नहीं कहेंगे कि लेबर वन जो नेशन वन है वो लेबर अबंडेंट है, अनलेस हम उसका कंपैरिजन जो है कैपिटल के साथ नहीं करवा लेते उस नेशन के अंदर जो मौजूद है। तो इन that case जो आपकी फ्रैक्शन है that is total capital over total labour. तो अगर total capital over total labour ratio ज़्यादा है नेशन टू के अंदर, तो हम कहेंगे कि nation two is capital abundant. और अगर ये ratio total capital over labour ratio greater है नेशन वन के अंदर, तो हम ये कहेंगे कि nation one is capital abundant. और इसी तरीके से हम इसको रिवर्स भी कर सकते हैं। हम टोटल लेबर ओवर, जैसे इसको total labour over total capital की फॉर्म में भी बात कर सकते हैं कि total labour over total capital ratio जिस भी कंट्री में ज़्यादा होगा, it means वो कंट्री लेबर अबंडेंट है। तो ये एक पहला वे है कि आपके पास जो है आप जिससे मेजर कर सकते हैं फैक्टर अबंडेंस के बारे में। इसी तरीके से जो मैंने बात की, nation two can have less capital than nation one and still be capital abundant if total capital over total labour in nation two exceeds the total capital over total labour in nation one. तो ये वही एग्जांपल है। सपोज अगर मैं कहता हूँ कि नेशन वन के अंदर टोटल जो है वो कैपिटल जो है वो थ्री है, लेकिन टोटल और साथ टोटल लेबर रेशियो है, सॉरी टोटल लेबर है ट्वेल्व, और नेशन टू की बात करूँ वहाँ पे मैं कहता हूँ कि आपके पास कैपिटल टू है और लेबर भी टू ही है टोटल अमाउंट। तो स्टिल यहाँ पे देखें कि जो नेशन टू है जिसको हमने total labour over capital ratio जो है वो टू ओवर टू की फॉर्म में ली है, ये स्टिल कैपिटल अबंडेंट ही है, ये जैसे हम लोगों ने प्रीवियस मॉड्यूल के अंदर सीखा था। तो that is one way to determine about the factor abundance in a country. जब हम दूसरी फॉर्म की बात करेंगे तो वहाँ पे हमें नज़र आएगा factor prices, relative factor prices, कि आपके पास जो फैक्टर प्राइसेस हैं उनसे भी हमें आइडिया हो जाएगा कि कौन सा फैक्टर किस नेशन के अंदर अबंडेंट है। ज़ाहिरी बात है कि जो फैक्टर अबंडेंट होगा या जो फैक्टर किसी भी नेशन के अंदर ज़्यादा मौजूद होगा उसकी प्राइस हमेशा कम होगी with relative to the other factor. Suppose हम इसको आसानी के लिए पी के ओवर पी एल की फॉर्म के अंदर रिप्रेजेंट करते हैं। पी के रिप्रेजेंट कर रहा है प्राइस ऑफ कैपिटल और पी एल रिप्रेजेंट कर रहा है प्राइस ऑफ लेबर। तो क्योंकि हम इकोनॉमिक्स के स्टूडेंट्स हैं और माइक्रो इकोनॉमिक्स को हम अच्छे तरीके से पढ़ चुके हैं और प्रोडक्शन थ्योरी के अंदर हमने ये पढ़ा था कि जो कैपिटल की प्राइस है वो इंटरेस्ट है और लेबर की प्राइस जो है वो वेजेस हैं। तो अगर मैंने पी के ओवर पी एल को इन फॉर्म ऑफ रिटर्न्स लिखना है तो मैं लिख सकता हूँ आर ओवर डब्ल्यू। तो nation two is capital abundant if R over W is greater than, if R over W is less than basically in nation two. जैसे suppose R over W in nation two suppose is less than R over W in nation one, it means कि आपके पास नेशन टू के अंदर जो न्यूमरेटर है जिसको हम आर की फॉर्म के अंदर कह रहे हैं वो कम है, या ओवरऑल फ्रैक्शन को हम सपोज देखते हैं, जैसे हमने पहले बात की है कि इसको हम हमेशा रिलेटिव फॉर्म के अंदर डिस्कस करेंगे, तो इस केस के अंदर अगर आप देखें तो आर ओवर डब्ल्यू अगर नेशन टू के अंदर कम है तो इट मीन्स कि आपके पास कैपिटल सस्ता है नेशन टू के अंदर, और इससे हम ये ड्राइव कर सकते हैं कि कैपिटल अबंडेंट है in nation two. It is not the absolute level of R. हम ये हमेशा जो यहाँ पे कंपैरिजन कर रहे हैं two by two by two model के अंदर, तो वहाँ पे हमेशा हम कंपैरिजन करेंगे suppose between nation one and nation two, commodity X and commodity Y and price of capital and price of labour. तो यहाँ पे भी हम जब बात करेंगे तो दोनों की इकट्ठे बात करेंगे। आपके पास सिर्फ सिंपल वेज जो है या सिंपल इंटरेस्ट जो है वो उस फैक्टर को डिटरमिन नहीं करेगा या उसकी अबंडेंस को डिटरमिन नहीं करेगा अनलेस कि आप दूसरे को भी इसके अंदर इंक्लूड नहीं कर लेते। तो ये जस्ट बेसिक कॉन्सेप्ट है फैक्टर अबंडेंस का।